दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan के नए एपिसोड में आपका स्वागत है। चौधरी देवीलाल, भारत के पूर्व उप प्रधानमंत्री, उनके जन्मदिन यानी 25 सितंबर यानी कल हरियाणा के फतेहाबाद में एक बड़ा राजनीतिक मेला लग रहा है। ये मेला है गैर कांग्रेसी विपक्षी नेताओं का। इसमें पूर्व रक्षा मंत्री और एनसीपी प्रमुख शरद पवार, बिहार के मुख्यमंत्री और जनता दल यू के नेता nitish kumar, झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, बिहार के उप मुख्यमंत्री राष्ट्रीय जनता दल के नेता tejasvi yadav, तेलंगाना राष्ट्र समिति के नेता और तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव, डीएम के चीफ और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन या सांसद कनिमोझी, महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के शीर्ष नेताओं के अलावा लालू प्रसाद यादव, भारत की विपक्षी राजनीति के बड़े दिग्गज, उनके भी कल की रैली में शामिल होने की संभावना है। बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, एनसी नेता, नेशनल कॉन्फ्रेंस नेता फारूक अब्दुल्ला, पीडीपी चीफ महबूबा मुफ्ती सहित बहुत सारे और नेता भी आमंत्रित हैं। दोस्तों, इस रैली के संयोजक कौन हैं? संयोजक हैं इंडियन नेशनल लोक दल के नेता ओम प्रकाश चौटाला, देवीलाल जी के सुपुत्र। बंगाल की मुख्यमंत्री Mamata Banerjee, TDP chief Chandrababu Naidu, SP chief Akhilesh Yadav और मायावती के बारे में अभी तक कंफर्म news नहीं है, लेकिन इन्हें भी बुलाने की कोशिश की जा रही है। हमारी जानकारी के मुताबिक 24 तारीख की दोपहर तक लालू प्रसाद दिल्ली पहुंच चुके हैं और अगर सेहत ने अलाउ किया, डॉक्टरों ने उनको अलाउ किया, तो वो फतेहाबाद जा सकते हैं। लेकिन tejasvi yadav और nitish kumar का जाना तो पक्का है। दोस्तों, ये बिहार के जो टॉप लीडर हैं उनके बारे में हमारी सूचना है कि वे सोनिया गांधी से ही से भी कल मिल सकते हैं। अब देखिए कि प्रोग्राम उनका मिलने का कब तय होता है, किस वक्त तय होता है, लेकिन उनका मिलना कंफर्म है।
दोस्तों, nitish kumar के पिछले प्रयासों का ये फॉलोअप है जो अभी फतेहाबाद में हो रहा है। nitish kumar बिहार में अपना सत्ताधारी गठबंधन बदलने के बाद सितंबर के पहले सप्ताह में वो दिल्ली आए थे। उस दौरे में आपको याद होगा कि वो राहुल गांधी सहित कई पार्टी के नेताओं से मिले थे। वो मुलायम सिंह यादव, ओम प्रकाश चौटाला तक से मुलाकात उन्होंने की थी। बताते हैं कि देवीलाल के जन्मदिन पर विपक्षी नेताओं की बड़ी रैली करने का विचार चौटाला से मुलाकात के दौरान ही आया। यही कारण है कि रैली की सफलता खास तौर पे विपक्षी नेताओं के जुटान के लिए चौटाला से कुछ कम मेहनत नीतीश की पार्टी नहीं कर रही है। पार्टी के प्रवक्ता केसी त्यागी ने पिछले दिनों इस प्रस्तावित रैली की रूपरेखा पेश करते हुए पत्रकारों से कहा था कि फतेहाबाद में चौधरी देवीलाल की जयंती पर बड़ी रैली होगी, पर फिलहाल यह रैली गैर कांग्रेसी विपक्ष की रैली है। हाल ही में जब चौटाला से कांग्रेस के बारे में पूछा गया दोस्तों, तो उन्होंने कहा कि अतीत के सारे मसलों को भुलाकर वो आज कांग्रेस से भी हाथ मिलाने को तैयार है। आखिर देवीलाल के जन्मदिन पर विपक्षी नेताओं की रैली करने का क्या मतलब है और कांग्रेस इस रैली को कैसे ले रही है? दोस्तों, देवीलाल उन्नीस सौ नवासी से 90 के बीच में वीपी सिंह सरकार में उप प्रधानमंत्री थे। किसानों के हितैषी पर विपक्षी राजनीति में जोड़ने और तोड़ने के उनको उस्ताद भी माना जाता था, ताऊ कहा जाता था इज्जत के साथ। जिस ताऊ ने वीपी सिंह को नवासी में बी और प्राइम मिनिस्टर बनवाने में महती भूमिका निभाई, उनकी सरकार गिराने में उसी ताऊ की अहम भूमिका भी रही। वीपी ने उन्हें पद से हटाया भी। अगस्त 90 से वो वीपी के घोर विरोधी बन बैठे और चंद्रशेखर से मिलकर उनके पतन का कारण बने, यानी वीपी सिंह के पतन का कारण बने। तमाम पॉजिटिव और निगेटिव रोल अदा करने वाले उन्हीं ताऊ की याद वाले दिन 2022 में विपक्षी एकता की कोशिश की एक ये बड़ी शुरुआत हो रही है। अब देखना होगा कि ये कितना पॉजिटिव और कितना निगेटिव साबित होती है। दोस्तों, इस विपक्षी एकता का एक कांग्रेसी एंगल भी है। पिछले दिनों कांग्रेस मीडिया और कम्युनिकेशन विभाग के जो चेयरमैन हैं जयराम रमेश, उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी अपनी कीमत पर विपक्षी एकता की कोशिश नहीं करेगी। उनका मानना है कि कांग्रेस मजबूत होगी तभी विपक्षी एकता को आधार मिलेगा। हमारा प्रथम एजेंडा होगा, जैसा कि उन्होंने कहा, मैं उनको कोट करता हूं, हमारा प्रथम एजेंडा है कांग्रेस को मजबूत करना।
कांग्रेस और गैर कांग्रेस विपक्ष में दोस्तों ये क्या सियासी पेंच है? दोस्तों, हमारा मानना है कि असल सियासी पेंच है कि कांग्रेस और गैर कांग्रेसी विपक्ष में कौन कितना ताकतवर बनकर उभर सकता है। पिछले दिनों केसीआर भी ताल ठोंक रहे थे, प्रधानमंत्री बनने की इच्छा उनमें भी जागृत हो गई थी। विपक्षी एकता कराने वो हैदराबाद से उड़कर पटना आ गए थे। आपको याद होगा nitish kumar और tejasvi yadav के साथ साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस भी उन्होंने की। दोस्तों, हमारे सूत्र बताते हैं कि वो एक गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री के प्रत्याशी को आगे करके 2024 के लोकसभा चुनाव में उतरने का सियासी प्लान विपक्षी नेताओं के बीच बेचना चाहते थे। पर नीतीश और तेजस्वी सहित किसी भी नेता ने उनके सियासी प्लान को बहुत गंभीरता से नहीं लिया। यही नहीं, उसी बीच जयराम रमेश का बयान भी आ गया। मुझे लगता है कि इसके बाद उन्हें असलियत का थोड़ा एहसास हुआ होगा। संभवतः अपने सलाहकारों या अपने ज्योतिषियों, ज्योतिष पर भी बहुत यकीन करते हैं, ऐसा माना जाता है, उनके कहने पर फिलहाल उन्होंने विपक्षी एकता और स्वयं को उसकी धुरी बनाने की महत्वाकांक्षा का प्रयास फिलहाल रोक दिया है। हमने सुना है कि इन दिनों वो किसानों और कृषि की बातें ज्यादा करने लगे हैं। दोस्तों, असल में कांग्रेस हो या शेष विपक्षी दल, सभी सभी 2024 में विपक्षी एकता चाहते हैं, लेकिन कुछ चुनाव से पहले चाहते हैं और कुछ चुनाव के बाद चाहते हैं। कांग्रेस और टीएमसी यानी तृणमूल कांग्रेस, दोनों नहीं पार्टियां, दोनों पार्टियां ये बिल्कुल नहीं चाहेंगी कि वे बंगाल में गठबंधन करें। ममता बनर्जी कांग्रेस को अधिक से अधिक दो या तीन सीट लड़ने को देंगी, ऐसे में वो उनके साथ क्यों जाएगी? ममता के मुकाबले मुझे लगता है कि बंगाल में कांग्रेस मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के साथ जाना चाहेगी, लेकिन केरल में वही कांग्रेस मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के खिलाफ मुख्य विपक्षी बनकर उभरने से परहेज नहीं करेगी। इसी तरह वो महाराष्ट्र में एनसीपी शिवसेना के साथ अपना गठबंधन कायम रखेगी, लेकिन तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में वो गठबंधन के बगैर लड़ना पसंद करेगी। यानी 2024 के लिए कांग्रेस संपूर्ण देश के लिए एक जैसा गठबंधन करना नहीं पसंद करेगी। कुछ राज्यों में गठबंधन होंगे और कुछ राज्यों में नहीं होंगे। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि 2004 का विपक्षी एकता का मॉडल ही चलेगा, यानी कहीं एकता होगी, कहीं गठबंधन होगा, कहीं नहीं होगा, और चुनाव के बाद एक फॉर्मेट बनकर उभर सकता है अगर सबकी मेजॉरिटी कुल मिलाकर आ जाती है और भारतीय जनता पार्टी कमजोर हो जाती है और उसकी सीटें कम हो जाती हैं।
तो चुनाव के बाद मुझे लगता है कि साफ होगा 2024 चुनाव के बाद कि किस खेमे की कितनी संसदीय सीटें रहती हैं। अगर कल्पना कीजिए कि 2024 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को लोकसभा के चुनाव में 180 या 200 सीटों तक वो सीमित हो जाती है, तो यकीनन साझा विपक्षी खेमे में जिस पक्ष के पास ज्यादा सीटें होंगी उस पक्ष का पीएम प्रत्याशी उभर कर सामने आएगा। यानी कांग्रेस की सीटें अगर शेष विपक्ष से ज्यादा होंगी तो पीएम पद पर कांग्रेस का दावा होगा, अन्यथा शेष विपक्ष का। इस पर गणित में मतलब अगर मैं अगर देखता हूं तो इस गणित में बहुत सारे अगर मगर हैं। फिलहाल इस चर्चा को हम दोस्तों यहीं छोड़ते हैं और आखिर में दो छोटी-छोटी खबरों पर चर्चा करते हैं जिस पर टीवी पुरम तो शायद ही मुंह खोले। दोस्तों, ये संभवतः पहला मौका है, पहला मौका है जब भारतीय जनता पार्टी से संबद्ध रही एक बड़ी शख्सियत ने अपने सर्वशक्तिमान, सर्वशक्तिमान प्रधानमंत्री मोदी को कुछ नसीहतें दे डाली। ऐसा दुस्साहस आमतौर पे भाजपा या भाजपा से जुड़े रहे लोग नहीं करते हैं आजकल। ये नसीहत है पूर्व उपराष्ट्रपति और पूर्व भाजपा अध्यक्ष वेंकैया नायडू की। वो कहते हैं पीएम मोदी को सत्ता पक्ष और विपक्ष के नेताओं से अक्सर मिलते रहना चाहिए। ऐसा लगता है कि कुछ हिस्सों में पीएम मोदी के काम की शैली को लेकर कुछ गलतफहमियां बन रही हैं। पीएम मोदी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, इसलिए गलतफहमियां नहीं होनी चाहिए। उन्हें दोनों खेमों के लोगों से बात करते रहने चाहिए। ये बातें नायडू साहब ने प्रधानमंत्री मोदी के भाषणों के एक संकलन के लोकार्पण के मौके पर कल दिल्ली में कही है। फिर उन्होंने मोदी की तारीफ करते हुए ये भी कहा कि वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। पर दोस्तों, जहां तक ये जो बातें सामने आई हैं, ऐसा लगता है कि अच्छे कामों से देश के इतने अच्छे दिन आ गए हैं कि एक डॉलर इन दिनों इक्यासी रुपए से ज़्यादा का हो गया है, इक्यासी रुपए से भी ज़्यादा हो गया है। यानी आप न्यूयॉर्क में दो डॉलर की एक चाय पीना चाहेंगे तो आपको भारतीय हिसाब से एक सौ बासठ रुपए से ज्यादा खर्चा करना होगा। दोस्तों, 20 अगस्त 2013 को याद रखिए तारीख, 20 अगस्त 2013 को जब डॉलर के मुकाबले रुपए की हैसियत गिरी थी और वह 60 से ऊपर हो गया था, 60 रुपए से ऊपर हो गया था, तो गुजरात के तत्कालीन चीफ मिनिस्टर के रूप में मोदी जी ने मनमोहन सरकार को नाकारा बताते हुए कहा था कि रुपया और सरकार दोनों ने अपने मूल्य खो दिए हैं।
तो दोस्तों, आज तो इक्यासी से ऊपर हो गया है, यानी रुपए की कीमत इतनी घट गई है कि उसकी कल्पना नहीं की जा सकती है। इतिहास, ऐतिहासिक गिरावट है, इतिहास में ऐसा अब तक कभी नहीं हुआ। तो आप समझिए कि किसने कितना मूल्य खो दिया है। आज NewsManthan में बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।